आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Maha Adhyayan में। वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। आज हम करने जा रहे हैं हमारी आठवीं क्लास की गणित की, यानी कि मैथ की वर्कशीट नंबर नौ और आज हमारी तारीख है बाईस अक्टूबर। तो चलो कुछ खास और नई चीज़ें सीखते हैं। आज हम सीखने वाले हैं रेखिक समीकरण, और ये समीकरण में भी जो हम खास बात सीख रहे हैं वो सीख रहे हैं एक चर वाले रेखिक समीकरण। अब ये चर क्या होते हैं, सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है। तो ये जानने के लिए कि चर क्या होते हैं, हम थोड़ी सी आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़कर देखते हैं कि चर क्या होते हैं। तो देखिए, तो हम आज जो सीख रहे हैं वो सीख रहे हैं चर के बारे में। तो चर किसे कहते हैं? जब हम अपनी सवालों के बीच में X, Y, Z, P, M, I, S, T इस तरह के जो हमारे अल्फ़ाबेट हैं, वर्ड्स हैं, या क ख ग घ इस तरह की चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं तो हम इसे कहते हैं चर। देखो, एक ख़ास बात को ध्यान में रखना कि हमारी इस हिंदी की वर्कशीट में प्रिंट करते हुए कुछ गलतियां हुई हैं। जैसे बात तो कर रहे हैं यहाँ पर हम चर की, और यहाँ पर लिखा हुआ है अचर। दरअसल ये अचर शब्द गलती से लिखा गया है, यहाँ पर है ये चर। आप इसे ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर चर की बात कर रहे हैं। और इसके अलावा और भी एक जगह पर मैंने देखा था जहाँ पर अचर लिखा है। हाँ देखिए ये लिखा हुआ, मैं इसे आपको रेड कलर से दिखाती हूँ ताकि आपको अलग से दिखाई दे जाए। यहाँ पर ये अचर, ये अचर नहीं है, ये चर है। आप इसे ध्यान रखें और इसको भी अचर नहीं चर मानकर चलें, ठीक। याद रखिएगा ये चर हैं, अचर नहीं है। ये जहाँ पर यहाँ लिखा है ना चर, ये यही वाले चर हैं। लगता है ज़्यादा ही रेड हो गया, इसे इरेज कर देते हैं। तो हम कुल मिलाकर बात कर रहे हैं चरों की। और अब हम शुरू करते हैं अपनी वर्कशीट को एक नए सिरे से, क्योंकि इसमें जो गलती थी वो मैंने आपको बता दी है। ये अचर नहीं चर है। मैं फिर से एक बार लिख देती हूँ ताकि आपको याद रहे, ये चर है और इसके अलावा ये जो है ये भी चर है, अचर नहीं है, गलती से अचर लिखा गया है। अब बढ़ते हैं आगे। देखिए, अगर हम ये कहते हैं राजू और बीनू दो भाई हैं, बीनू राजू से तीन साल छोटा है।
अब राजू की आयु हमें ज्ञात नहीं है, तो कैसे पता लगाएं? अगर हमें कोई दो तीन बातें इसके बारे में पता हों तो हम बीच का रास्ता निकालकर आयु निकाल सकते हैं। तो कैसे? तो आइए करते हैं इस सम को। जब राजू 12 वर्ष का होगा तो बीनू 9 वर्ष का होगा। तो हम ये मान लेते हैं राजू और ये हो गया हमारा बीनू। जब राजू 12 वर्ष का होगा तो बीनू होगा 9 वर्ष का। उसके बाद इन्होंने कहा है जब राजू 15 वर्ष का होगा तो बीनू होगा 12 वर्ष का, ये 15 का होगा तो बीनू होगा 12 वर्ष का। तो हम मान लेते हैं कि राजू की आयु अगर x है, हमने मान लिया कि अगर राजू x है तो बीनू राजू से तीन साल छोटा है। यहाँ पे देखो तीन साल छोटा है और यहाँ पर भी तीन साल छोटा आ रहा है। हमें दोनों कंडीशन में पता चल रहा है कि राजू से बीनू तीन साल छोटा है। तो बीनू तीन साल छोटा है तो राजू की आयु में से हमने तीन को घटा दिया, x minus three. अब यदि राजू x वर्ष का होगा तो बीनू होगा x minus तीन वर्ष का। तो इस स्थिति में x जो है वो एक चर राशि है जिसका प्रयोग हम किसी भी स्थिति में संबंध दर्शाने के लिए करते हैं। तो इसे चर क्यों बोलते हैं? चर मतलब जो बदल सकती है, जिसे बदलकर हम कोई दूसरे अक्षर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे I, P, M, T, Y, Z। इसे अगर हम बदल देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मान के चलो अगर हम यहाँ पर लिख देते y minus तीन या ऊपर हम y मान लेते x की जगह पर, तो नीचे हम y minus तीन लिखते, इससे कोई फर्क पड़ता? अगर हमने x की जगह पे y लिख दिया तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर बस ऊपर भी y लिख लेते हम नीचे भी y लिख लेते। लेकिन मान के चलो 12 की जगह पर अगर हम अपनी मर्जी से 13 लिख दें, 15 की जगह पर हम अपनी मर्जी से 17 लिख दें, तो क्या सवाल सही हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। इसलिए जो 12, 15 इस तरह के नंबर होते हैं वो होते हैं हमारे अचर, जो यहाँ पर इन्होंने गलती से प्रिंट किया है, इसका वो मतलब होता है। लेकिन ये जिनको ये अचर बता रहे हैं ये चर हैं, और अचर की बात अभी हम इस वर्कशीट में नहीं कर रहे हैं, हो सकता है आगे चलकर करें। तो चर क्या होते हैं? चर होते हैं X, I, P, M, T, Y, Z, A, B, C, D में से कुछ भी, अ, ब, स, द में से कुछ भी अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो वो सब चर कहलाते हैं। यहाँ पर भी अचर लिखा है, यहाँ पर अचर नहीं चर आएगा। आप ध्यान रखिएगा, मैं बार बार बता रही हूँ, इसमें जहां पर भी अचर लिखा है वो चर है, अचर नहीं है, गलती से लिखा गया है। तो इन्होंने कहा है चलो एक और स्थिति पर चर्चा करके देखते हैं, तो चलो कर लेते हैं। हमें कहा है सरिता के पास अमीना से दस कंचे ज्यादा हैं, तो कंचे कितने हैं? अगर हमें ये पता चल जाए सरिता के पास आ, अमीना से दस कंचे अधिक हैं। तो अगर हमें ये पता चल जाए कि सरिता के पास कितने कंचे हैं तो हमें पता चल जाएगा अमीना के पास कितने हैं। और या हमें ये पता चल जाए कि अमीना के पास कितने हैं तो हमें सरिता के कंचे पता चल जाएंगे। लेकिन हमें सिर्फ एक बात बता दी, एक कंडीशन दे दी, स्थिति दे दी, लेकिन अभी हमें पता नहीं है। कथन दो में हमें कहा गया है सरिता के पास कुल बीस कंचे हैं जो अमीना से दस अधिक हैं। अब हमें दो बातें पता चल गई। फिर इन्होंने कहा है अमीना के पास एक्स कंचे हैं और अमीना के पास एक्स कंचे हैं। ये जो यहाँ पर ये जो बात बोली थी, इस बात से ये ये जो बात बोली थी, इस बात से हमने पता लगाया कि अमीना के पास कितने कंचे हमें नहीं पता, तो हमने मान लिया एक्स। अब इन्होंने कहा है यहाँ पर सरिता के पास अमीना से ज्यादा दस हैं, तो अमीना के पास एक्स हैं तो सरिता के पास कितने हो गए, एक्स प्लस दस। ये एक बात हो गई। अब दूसरी वाली बात से भी हम ऐसे ही एक कंडीशन बना लेते हैं। इन्होंने कहा सरिता के पास कुल बीस कंचे हैं और अमीना से दस अधिक हैं, तो अगर अमीना के पास एक्स कंचे हैं तो सरिता के पास कितने हुए, एक्स प्लस दस हुए। वही वाली बात आ गई। और इन्होंने ये भी कह दिया है कि कुल बीस कंचे हैं, तो अगर x और दस को जोड़ दें, अगर हम कहने का मतलब हम अगर अमीना से दस कंचे ज्यादा हैं तो अमीना के कंचों में अगर दस कंचे जोड़ दें तो हमें पता चल जाएगा कि सरिता के पास कुल बीस कंचे हैं, तो पूरी समीकरण बन गई है हमारी x plus दस बराबर बीस। तो इस तरीके से जो ये हमें मिला, जो ये हमने बनाया, इस पूरे को बनाए हुए को बोलते हैं, जिसमें एक बराबर का निशान होता है, बराबर बराबर के इधर वाली रकम जो है ये उतनी ही होती है और ये भी उतनी ही होती है, इनके बीच में बराबर लगा है, बस फर्क इनके लिखने का है। और इसकी मदद से हम सवालों को निकालते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा भी हुआ है, समीकरण में बायां पक्ष और दायां पक्ष दोनों बराबर होते हैं। और इसके बारे में कुछ खास बातें बताई गई हैं, जैसे यहाँ इस तरफ बॉक्स बना है, इसमें आकर देखिए x plus दस बराबर बीस, तो x क्या है यहाँ पे, चर है। X plus दस क्या है यहाँ पे, यानी कि बराबर के इस तरफ वाली जो रकम दी हुई है x plus दस, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है रेखिक व्यंजन। और इसमें जो बराबर का निशान है इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है समता, यानी कि बराबर, ये बराबर है, बराबर का चिन्ह है। और अगर हम कहें ये पूरा क्या बना, तो ये पूरा बना रेखिक समीकरण। अगर बराबर के सिर्फ इधर वाले की बात करें तो रेखिक व्यंजन, और अगर पूरे की बात करें तो रेखिक समीकरण। और हम इस पूरे में जमा घटा भाग गुणा का प्रयोग करते हैं और उसके आधार पर x जो चर है या कोई दूसरा चर होता तो उसका मान निकाल लेते हैं। तो चलो करके देखते हैं, करने पर शायद कुछ और बातें भी समझ में आ जाएंगी। किसके बारे में? एक चर वाले रेखिक समीकरण के बारे में। यहाँ पे मैंने आपको बताया रेखिक समीकरण किसे बोलते हैं, इस पूरे को रेखिक समीकरण बोलते हैं, जिसमें बराबर के इस तरफ भी कुछ लिखा है और उस तरफ भी लिखा है। तो इन्होंने हमें कहा है एक चर वाले रेखिक समीकरण छांटने हैं और क्रम संख्या पर, समीकरण की क्रम संख्या पर गोला लगाना है। तो इसमें हमें हर किस किस पर गोला लगाना है अब हमें वो देखना है, क्योंकि इन्होंने हमें कह दिया कि एक चर वाला रेखिक समीकरण छांटना है। तो इसमें एक है या दो चर हैं, इसमें एक x है, एक चर हुआ इसमें, इसमें y है एक ही बार, एक चर हुआ, इसमें p एक बार है, एक चर हुआ, इसमें सिर्फ t एक बार आया है, एक चर हुआ, इसमें x है बस अकेला, ये भी एक चर हुआ। लेकिन हम इसमें देख रहे हैं इसमें y भी है, x भी है और z भी है, तो कितने चर हो गए? तीन चर हो गए। हमें तो बताना है एक चर वाला, तो इसका मतलब ये हो गया हमारा गलत, ये नहीं है। और ये इसमें यहाँ पर भी x है और यहाँ पर भी x है, तो एक ही चर को दो बार लिखा गया है, तो इसलिए ये एक चर वाला ही माना जाएगा, एक ही चर है इसमें। और इसमें इसमें भी तीन चर दे रखे हैं, तो ये भी नहीं होगा। तो इसका अगर हम आंसर निकालेंगे तो एक ये नहीं और एक ये नहीं, बाकी सभी पर हमें गोला लगाना है। इन्होंने बोला क्रम संख्या पर गोला लगाइए, तो आप इन सब पर गोले लगा दीजिएगा या फिर इन्हें टिक कर दीजिएगा, बात एक ही है। तो my dear student, मैं उम्मीद करती हूँ आपको वर्कशीट के सवालों को सुलझाने में और समझने में मदद मिली होगी। तो फटाफट से वीडियो के नीचे आ रहा है लाइक का निशान, वीडियो को लाइक कर दें। और मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो के नीचे आ रहा है एक रेड कलर का बटन, उस पर लिखा है सब्सक्राइब, उसे क्लिक करते उसका कलर चेंज मतलब चैनल सब्सक्राइब हो गया। आपके सब्सक्राइब करने से हमारा हौसला बढ़ता है और हमें और अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने का मन करता है, ताकि आपका ज्ञान बढ़ सके और आपकी मदद भी हो सके। इसके अलावा ज्ञान बांटने से बढ़ता है, इसलिए वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ और अब दूसरे सेक्शन के फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। शेयर का निशान भी वीडियो के नीचे आ रहा है। तो फिर मिलते हैं ऐसी ही अच्छी सी ज्ञान वाली वीडियोस के साथ, जिससे आपके आंसर्स हो जाएं और आपको वीडियो समझ में, वर्कशीट समझ में भी आ जाए। तो तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।